तो दोस्तो आज हम लोग आ गए हैं एक और करनाटिका के GI टैग या फिर कई हांडी क्राफ्ट को लेके तो दोस्तो ये है करनाटिका का रोस वूड इनले वर्ग और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि करनाटिका या फिर मैसूर बहुत ही जादा फेमस है अपने वूड एन फरनीचर के लिए तो चलिए उनी में से आज आपको बताते हैं कि ये रोस वूड इनले वर्ग कैसे किया जाता है ये एक तरह का ऐसा क्राफ्टिंग टेक्निक है जिसमें बहुत ही सुन्दर पीस और बहुत सारे मटेरियल्स जैसे कि आइवरी शेल, मदर आफ परल, हॉन और सांडल पूर जैसे मटेरियल्स को वुड पे कार्व करके उसके डिप्रेशन या कहें कि गहराईयों में बैठाय जाता है ये युनिक आर्ट मैसूर के 400 साल से भी जादा पुराना आर्ट है जहां पर ये युगो युगो से चलता आ रहा है और राजा महराजाओं के फरनीचर्स में भी दिखा गया है राजा जे चाम राज्य वोडियर्स चो की मैसूर के लास महराज या कहें 25 महराजा थ टेहते वराज दे जीखे ठेलक लोग आ इने बहुत जबहाँ जयाता था यह सबही कलाकार अपनी कलाकृति में बहुत जबहाजा शक्षम देशबर हों तरह तरह की डिजाइन्स से इंस्पायर्ड होके अपने इल्ले वॉक करते थे जैसे कि कभी वो फूल पत्तियों के डिजाइन्स बनाते थे कभी वो लोग जंगली जानवर और या फिर उनकी डेली रीचुल्स को भी इल्ले वॉक में उतारते थे पहले तो दोस्तों यहाँ पर इल्ले वॉक हाती दात को यूज करके करा जाता था लेकिन अब क्यूंकि हाती दात इंडिया में बिकना बैन हो गया है इस वज़ासे यहाँ पर अलगलग कलर के प्लास्टिक या डिफरेंट सबसीट्यूट्स को यूज करके ये पूरा इल्ले इस पूरे डिजाइन में सबसे पहले 8 पीस को पेपर पे ड्रॉ करा जाता है और उसकी कलर से माक्वी करी जाती है कि कौन से डिजाइन में कौन सा कलर हमें बैठाना होगा। इसके बाद दोस्तों इन सबी छोटे छोटे पीसेस को काट के इसको एक अलग ट्रेसिंग पेपर पे ट्रेस करा जाता है। ये छोटे छोटे पीसेस स्टेंसिल की तरह काम करते हैं और इनको वुड की उपर चिपकाया जाता है। और यहाँ पर इले करने के लिए अलग अलग intricate होता है क्योंकि जितने छोटे पीस होंगे उतना time उसको cutने में लगेगा यहाँ पर outline को धीरे धीरे follow करके इन सबी designs को कालड़ा जाता है और cutting होने के बाद यह सबी color के wood pieces को arrange करा जाता है पहली वाली drawing को देखके ही और इन सब को glue की मदद से चिपका दिया जाता है यह सारा का सारा काम काफी time ticking होता है तभी यहाँ पर धीरे धीरे करके अलगलग pieces को join करते जाते हैं यह तरह का puzzle game टाइप का है जिसके बाद यह पूरा composition बनके तयार होता है इस glue के piece को manually pressing machine में डाला जाता है ताकि सारे के सारे wood piece एक level में आ जाए और manually pressing करने के बाद दोस्तों यह सारे के सारे wooden inlay अच्छे तरीके से carved rosewood के अंदर जाके बैठ चुके हैं साथी यह छोटे मोटे gaps को fill करने के लिए यहाँ पे b wax का इस्तमाल हो रहा है और leveling करने के लिए hand grinder का इस्तमाल करा जारा है यहाँ पे पिगली हुई wax और sharp coal की मदद से पूरे artwork को साफ करा जाता है ताकि अगर थोड़ा बहुत भी scratch अगर rosewood पे लगा हो तो वो भी भर जाए इसके साथ साथ यहाँ पर छोटे छोटे gaps को wax से दुबारा भरा जाता है और पूरे surface को clean करा जाता है और जितना work यहाँ पे in lake को prepare करने में लगता है उतना ही work इस पूरे surface को level करने भी लगता है जिसमें sand paper का भी कई बार इस्तमाल होता है finally यह पूरा level हो जाने के बार यहाँ पर एक और coating चड़ाई जाती है जिसको final polishing कहते है जिससे इस पूरे artwork में smoothness और shyness दोनों आ जाए यह एक तरका three dimensional inlay work है जोकि योगो योगो से artisans द्वारा करे जा रहे है और इतना special art form होने के वज़ा से इसको 2005 में geographical indication भी मिला है क्योंकि ये काफी सालों से मैसूर के local artisans द्वारा करा जा रहा है तब ही यहाँ पर घर घर में rosewood inlay का काम होता है और यहाँ के artisans पूरे world loan है जहाँ पर rosewood inlay का काम देश और विदेश तक पहुँचता है इससे कई साई चीज़े बनाएं जाते हैं जैसे की furniture, art work, frames, paintings तो दोस्तों आपको हमारा ये ब्लॉग rosewood inlay पे कैसा लागा हमें comment करके ज़रूर बताईए तो ऐसी हमारे इस handlook and handicraft सीरीज के साथ बने रहेगे और जल्दी हम लोग आएंगे इस rich India के एक और art form को आपके सामने लेके तब तक bye bye and be safe